नमस्क्त दोस्तों मैं हूं स्परशर्मा और आप देख रहे हैं ही माचल फर्स्ट और आप तक ये लाइश्ट्रीम पहुंचा रहे हैं मेरे से होगी राम प्रकाश आज हम अपना एक खास कारेकरम आपके लिए लेकर आए हैं जिसका नाम है तीके सवाल और तीके सवाल को जवाब देने आज हमारे साथ जोड़े हैं चिंदपुनी विधानसवा से इंजिनेर राम पाल जी जो 2022 में आमाद्मी पार्टी की टिकेट से चुनाव लड़े थे और इसके साथ साथ अभी जो वो है वो है चिंदपुनी विधानसवा के S.C. मौर्चा के महामंत्री राम पाल जी सबसे पहले आपका बहुत बहुत सवागत है हमाचल फरस्ट के खास कारेकरम तीके सवाल पे नुश्का सर हमाचल फरस्ट का बहुत बहुत धन्यवद की आज आपने मुझे मुझे मुका दिया और आज आपको मैं बोलने मी चाहता हूं कि आज बहुत एक अच्छा अफसर है हमारे लिए बहुत शुब गड़ी है क्योंकि आज हमारे पूर मेरे केंदरी मंतरी और बरत जन्म दिन भी है तो इस जन्म दिन के उपलक्ष में मेरी तरफ से अनाव ठाकर जी को सभी पर देशवासियों को और देशवासियों को उनके जन्म दिन के उपलक्ष में बहुत बहुत बढ़ाई एवे महार्दिक शुब कामना है तो क्या आज आप हमारे तीके सवालों का जवाब देनी दे तैयार हैं? बिल्कुल सर त्यार है ज़िए चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आप से पूछना चाहेंगे 2022 में 62,000 बत्तर जो है वोट पोल हुई थी चिंदपुरी विधानसभा में और आपको आमादमी पार्टी ने टिकेट दिया था अपना तीसरे नमर पर आप वहाँ पर उस समय आप रहे थे क्या कारण है जो आप चिंदपुरी विधानसभा की जनता का विश्वास जीतने में नाकाम रहे ऐसा क्या कारण था जो आपको तीसरे स्थान से संतोष करना पड़ा है देखिए ऐसा है कि मेरा जो राई नितिक जो केरियर है बहुत ही कम केरियर था मैं भी आप लोगों की तरह ही एक मतलब समाने परिवार से विलोंग करता हूँ और मुझे अपना कोई राई नितिका कोई तो यर्वा नहीं था एक्स्पिनिस नहीं था मैंने 98 में डिपलोमा किया था मिर्पो पल्टेगनी से और उसके बाद में में बोडर रोड और्गनाइशन में एज जुनियर इंजिनिस सेवल के पोस्ट पे तिनाथ हुआ था तो राई नितिका मेरा दूर दूर तक कोई तो यर्वा भी नहीं था और दूर दूर तक कोई समन्द भी नहीं था उसके बाद में मैं डेपार्टमेंट में रहा एकी साल मैंने आर्मी में बोडर रोड और्गनाइशन में सेवा की एकी साल और उसमें इन बिट्विन मैंने पढ़ाई भी की बीटेक की डेपार्टमेंट ने बहुत अच्छा मोका भी दिया मुझे दो ह्यार बाइस में कुछ कारणों के कारणों मैंने बिलेंटी रिटार्मेंट ले ली अपने प्रिवारिक पर स्थितियों की वैसे मैंने बिलेंटी रिटार्मेंट ले ली और फिर मैं सोचा कि जब हम लोग इस अपने सर्विस के दुरान जब हम लोग आते थे हमारे शु पूटियां जो ऑप्सों के चकर काड़ते काड़ते ही निकल जाती थी कुछ कारण को काम करवाना है आपने तो मैंने सोचा कि ऐसा है कि यार कि हम लोग जो सारा तो दबदबा राइनिती कि शित्र का प्रभाव क्योंकि एड्मिसेशन के ऊपर रहता है दखलना जी रहती है त उनके लिए कुछ ऐसा करूँ प्रावदान करूं कि उसके लिए कि लोगों को बिचारों को चकर ना काटने पड़े दफ्त्रों के चकर ज्यादा ना काटने पड़े जहां उनकी परिसनल अपिरोड़त है वहीं जाना पड़े आधरवाई चक्र ना काटना पड़े लेकिन उसके लिए मुझा राजनितिक प्लेट फर्म में जाना था। आम आद्मी पार्टी कुछ ऐसी विचारदोरा लेकर आ रही है जिसमें लोगों को, मतलब लोगों का काम करना चाहती है, पार्टीस, इशचा, उनकी इससे शक्ति लोगों का काम करने के द्रातल पे काम करने की तो उस उस बातों में मैं भी आ गया मैं भी आ गया तो मैंने इस से नाइन्टी एड़ तक संग का स्वायम सेव करा हूँ यहाँ पहले हम लोग अपने स्कूल काल में मैं यहां अपना संगल वाता था अंब में और उसले के बाद पॉल्टेनी कोले में तो मेरी जो बिचारदारा थी मैंने सोचा कि हमारी जो बिचारदारा है राइनी ते की बिचारदारा को लेकर नहीं चले थे हम लोगों की समाज सेवा की बिचारदारा में जुड़े पहले पहले दूर से सब लोगों को जैसे मैं आर्मी में रहा तो मुझे भी लग रहा था क्योंकि शोचल मीडिया पे प्रिंट मीडिया में सब जगा यहीましょう that कि यह पार्टी के कैंडिडेट है उसमें स्तारवी नंबर परता है माचल में तो लेकिन जब हम लोग पार्टी के अंदर गे तब देखा कि पार्टी की कथनी और करनी में बहुत ज़्यादा अंतर है और जिस जिस भी राजनीतिक पार्टी का कथनी करनी में अंतर है उसको बहुत ज्यादा ल काम कुछ करते हैं तो इस वज़ा से मैंने इलेक्शन के बाद पार्टी में रिजेन कर दे और पार्टी शोड़ दी और अब मैं फोजी आदमी हूँ मुझे फोजी आदमी हूँ तो मुझे पहले देश की सुरक्षा के साथ में खिलवार करने वाले जो पार्टी हो उसके अग harbor बिलोन करता हूं तो ऐसी कम्मनेटी का जो उतान जो किया है थि ऑसको देखते हुए मैंने इनकी वजार ध़रा को देखते हुए कि देश के लिए development के लिए काम करने वाली पार्टी है, देश की शुरक्षा को हर संबब प्रयास करने वाली पार्टी की देश की शुरक्षत रहे, देश इनके लिए सर्भो पर है, तो जिस पार्टी के साथ, जिस पार्टी का उदेश है, देश सर्भो पर है, मैं उसी के साथ भी हूँ और मैं अपने आपको गोरवान में भी महसूस करता हूँ कि मैं ऐसी पार्टी से जुड़ा हूँ देखो इन लोगों ने बहुत जो दूसरी पार्टी है इन्हों ने बहुत बीजेपी के भाजपा के बिरोद में बहुत परचार किया काफी लोगों परचार किया कि नहीं यह पार्टी जो अंसूची जाती वालों की नहीं है वो भी सी वालों की नहीं है यह तो बड़े लोगों की पार्टी है लेकिन जब मैं पार्टी के अंदर गया तम मुझे पता चला कि असली मानसमान जो हमारे लोगों को दिया है, हमारे community के लोगों को दिया है, इस पार्टिन दिया है, आपको याद होगा कि अपना जब धूमल जी CM बने थे, तो 68 बिधान सवाओं में धूमल जी ने ही अंबेदगर भवन खोले थे, और आज कांग्रिस की हाल तो देख लो, आप उनको देख रेक के लिए भी कोई इनके पास फंड ही नहीं है, कोई फंड ही ने औरिजिनेट किया ही नहीं, तो मैं तो सोचता हूँ, यह हमारी असली पार्टि तो हमारी बीजेपी हैं, अब हमारे लिए बाबा साथ भीमराव अंबेदगर जी एक भगवान के समान है, जैसे हम लोग राम की पूजा करते हैं, बैसे बाबा साथ की पूजा करते हैं, तो अब जो मान समान, जब तक कांग्रेस पार्टी सत्ता में रही, बाबा साथ जंदा रहे, इन्होंने उनको बेजती के अलावा कुछ नहीं दिया, लेकिन बीजेपी पार्टी ने अपने जब अटल व्या बनाए, भाजबा के कारेकाल में बनाए, तो मैं तो अपने जो खासकर जो हमारे अनसूची जाती के भाई, वेहन, बजोर्ग, सब को भी बोलता हूँ, कि नहीं आप थोड़ा सा इसको चीज़ों को अनलाइसिस करो, कि हमें ठगा किसने हैं, और हमें ऊपर तक आगे ले जा है, कि भाजबा ही एक ऐसी पार्टी है, जो हमारे अनसूची जाती के लोगों को भी ध्यान रखती है, इसके साथ ही मैं पूछना चाहूँगा एक बाफेर से, आपके साथ जो इलेक्शन लड़े भाजबा की तरफ से, बलबीर सिंग चौधरी जी लड़े, जो काफी धुर सिंग बबलू, जो जिन पर चिंद्पुर्णी जनता ने विश्वास जताया, क्या वो उस पर खरे उतर रहे हैं, अभी तक के कारेकार लगों, जब हमने एलेक्शन लड़ा था, बलबीर चोधरी जी जो हमारे माननी नेता है, 25 साल उनने, 25 साल के उपर का उनने का राइनेत चाहे हो सभास्ते के किशितर में देख लो, तो उनने बहुत काम किये, लेकिन क्या हुआ कि में टाइम में कांग्रेस पार्टी ने सुदर्शन बावलू जी को टिकट दे दिया, तो और अपने हिनेता का एक जो पराने, अपने मंतरी भी रहे, पूरा में मंतरी भी रहे, उ लोगों ने भी विश्वास जिताया, एक्चल में लोग विश्वास इसलिए जिताया कि लोगों ने सोचा कि इन्होंने बहुत ही अच्छे सनोजेजित ढंक से, बिलकुँ प्लानिंग से, एक त्यार किया, अपना मैनिफेस्टर त्यार किया, उसमें दस गरंटियां दे दी लोगों को, कि हर साल हम लोग जो अपना एक लाग नुक्रियन देंगे, उससे जुवाय ठकेगे, पंद्रास रुपया मैलाओं को देगे, उसमें मैलाओं को ठके लिया, और उसमें अपना बागवानों को ठका, कि हम लोग उसका मूले तया करेंगे, अच्छा मूले देंग उसके बाद में किसानों को ठख लिया कि और जो दूद बाला काम करने वाले उनको ठख लिया कि हम लोग आपका दूद हम लोग सो रपे के लोग बेचेंगे हम लोग आपसे किसानों को बोल दिया हम लोग आपसे गोपर खरीदेंगे तो जो कुल मिला के दस गरंटिया और उस के बाद में वो ही NPS में चल रहे हैं अभी तक भी तो कुल विला के उन्होंने वो हैं जो हमारी अ जो परदेश के जो लोग हैं कुल मिला pec इनकी दस गरंटी के उसमें आके उन्होंने कांग्रेस को नहीं दिया उन्होंने सोचा कि हमारा एक ऐसा नेता है उन्होंने कुछ चेंज करने की सोची देखो जब भी आप हमारे यहां इलेक्शन होता है तो लोग कैसे होते हैं कि बदलाव करते हैं बदला आपकी राइनिती है हमारे यहां कि एक बार हम लों बीजेपी को एक बार कांग्रेस को ऐसे थोड़ा थोड़ा ट्रेंड है माचल में तो लोगों ने सोचा कि हो सकता है कि यह अपना जो नेता नहीं बेटा वाले स्लोगन पर आए तो बेटा बहुत अच्छा करके काम क हो रहा है अभी क्या आप देखें आमगरांड में बिल्डिंग बन रही है उसके स्लैव डलने के लिए उपर तक दिवारें खड़ी है मुझे लगता आने वाली बरसातों में गिर भी जाएगी हो दिवारें गिर भी जाएंगी वह अभी तक हुआ नहीं काम जहां जहां जह लोग कितनी बसें चली और अभी जो अपना और जितने भी काम है आप कोई भी एक काम किनवादे कांग्रेस भाई है हमारे क्योंकि इसमें कांग्रेस वालों ने ऐसा ना कि भाजपा जा कांग्रेस का सवाल नहीं है कांग्रेस वालों ने सारे लोगों को ठगा है पूरे उस से जो आपने आपने बताया कि Congress भाई हमें काम किनाए उनकी बहुत बड़ी उपलब्ती है पहली बार चिंदपुनी विधन सवा में जो है चिंदपुनी महौद्दसवमा चिंदपुनी के नाम से एक महौद्सव किया गया उस महौद्सव को लेकर चिंदपुनी विदानसाबा में काफी जो राजनीती भी गर्माई आपने देखा होगा हर तरफ जो था उसको लेकर चर्चाएं थी और इसके साथ साथ आपने ये भी दिखा होगा कि वेपार मंडल ने भी जो है इसको लेकर रोश रहले निकाली जिसमें आप भी शामिल थे हमने आपको भी इसके साथ नेता जो पूर्व हमारे चिंदपुर्णी विदानसाबा के विदायक है उन्होंने भी भरष्टाचार के सीधे सीधे आरोप जो है कॉंग्रिस गौर्रमेंट पर गॉंग्रिस विदायक पर लगाए इसके उपर आपका क्या कहना है और चिंदपुर्णी महसव क के लिए है लेकिन हम लोग पहले हमारा विरोध था जो मैं भी विपारी वहीं के साथ में था हमारा विरोध यह था कि जो यहां चिंदपुर्णी महसव के दुरान जो दुकाने लग रही हैं क्योंकि एक मिने का टेंडर किसी बाहर वाले आदमी को दे दिया गया और हमारा था जब हमारे बेपारियों भाईयों का विरोध था कि जो एक मिन्ने के लिए क्योंकि कारण क्या है कि हमारे यहां अलग लग तरीके की कल्चर है तो काफी टाइम से पहले बरसातों का सीजन था फिर कुछ और आगे श्राद आगे तो ऐसे करके तो लोगों का काम ठप पड़ था बेपारी 6-7 मिने से मतलब काम ही नहीं रहता तो नवरात्रों के सीजन में जैसे हमारा लोग बेपारी लोग सोगता है कि हमारा काम होगा और हमारा काम चलेगा अच्छा लोग अपना समान भी केईयों की बहुत ज़्यादे लाइविल्टी है तो चिंतपुर्णी महुस महासव के पहले दिनी किस तरह के गानें गाएगे किस तरह के डांस हुए आपने भी देखा है चिंतपुर्णी महासव का मतलब महामाई चिंतपुर्णी का गुनगान करना है लेकन एक भी महामाई चिंतपुर्णी का गुनगान तो क्या करना उनका कोई अपना उनके कोई नहीं है कोई महामाई चिंदपुर्णी का नारा तो क्या लगाना इन्होंने उनका नाम भी नहीं लिया और जो जोती लगाई थी बिल्कुल साइड में एक जोती लगा दी अपने आप ऊपर वाले स्टेज में बैठे हो और जोती का जो स्थान है वो नीचे है तो उसमें हमार बिरोध है उसमें बिरोध है और बिरोध रहगा दूसरा कहा है कि जब हमारे बेपारी भाहियों ने बिरोध किया तो लोग गए किने मेरे उपर वी कुमेंट्स किये आपने शोचल मीडिया भी देखा होगा कि इनका कौन सा शोपिंग माल है जो खराब हो रहा है तो और लड़ाई लड़ना यदि आप उसको नेतागरी मानते हैं जब उसमें राइनीतिक चमकाना बोलते हैं तो हम लोग करेंगे को काम क्योंकि गल्त को गल्त बोलना यदि हम लोग अभी गल्त नहीं बोलेंगे तो हमारे आने वाली पीडी भी हमारे से कुछ नहीं सीख पाएगी तो इसलिए चिंतपुर्नी महसब होना चाहिए मैं वह यह बोलता हूँ चिंतपुर्नी महसब अच्छी बात है लेकिन क्या है कि अब देखिए उसमें बाहर से कलाकर लाएगे हमारा जो हमारी जो सरकार है जो बरतमान में सरकार है यही रोना रुती आई कि हमारे पास पैसा नहीं है पैसा नहीं है फंट नहीं है और यहां से पंजाब के जो आके गायक हमारा पैसा 35-35 मिंट का 40-40 लाग रपया लेके जा रहे हैं यदि वो पैसा हमारे किसी लोकल जो गायक है लोकल जो गायक है उसको दिया होता तो हमारे लोकल आदमें कोई फायदा होता और महामाई चिंतपुर्णी के नाम से तो कोई एक दिन भी प्रोग्राम नी हुआ है, न हमारे किसी लोकल गाय को दिया, तो इसमें राय नितिक नहीं बोल सकते हैं, तो लोगों की आवाज उठाना मोलते हैं, इसके राय नितिक नहीं बोलते हैं, तो मैं यह बोलता हूँ कि यदि कार्य क के लोग हैं बिदायक साथ से मिले तो बिदायक साथ ने एक प्रोमिस किया था कि अब की बार चिंटपुर्णी का यो मेला लग गया दोबारा नहीं लगेगा शायद आपको भी याद होगा लेकिन क्या है अगले ही दिन यहां जब प्रोग्राम हुआ तो माननी उपमुखे मं जोती लाई गई है तो उसमें जो आपने प्रोग्राम करना है वो अपना माई चिंटपुर्णी के उसके उपलक्ष में होना चाहिए ना कि उसमें कोई फिल्मिंगाने जा कोई ऐसे कोई डांस किये जाएं कि जो इसके हमारी कल्चर के विरोध में आपने जैसे कि आपने ब उसको लेकर आपको अपती है साथी मैं पूछना चाहूँगा अगर आपने बहुत सारे आरोप जो है स्थानिय कॉंग्रेस पे लगाए हैं और काफी कंभीर आरोप हैं तो क्या आप उनके साथ अगर उनकी तरफ से कोई आता तो उसके साथ बहस करने के लिए मैं तो बोलता यह एक लगी आप प्रचे काटे लेई है अब उस लटकीड्रा का क्या हुआ किसको निकला कितना रेबनुऀ गौए देखो जो मानिव पूरे विधायक साव ने जो अरोप लगाया है वरस्टा चार के वो इसलिए से ही माने जाते हैं कि इन्हों ने उसके विशे में कोई अपनी तरफ से कोई तरक दिया ही नहीं इनके पास कोई फैक्चुल पेपर हैं कुछ देखाएं कि हमारे पास देखो ऐसा है जब आपका अपना प्रोग्राम होता है तब आपको सफाई देने की जरूरत नहीं है जब यह सांजा प्रोग्राम है पूरे कारक शितर के लोगों का प्रोग्राम है तब आपको सफाई दे जिरूरत है और सभाई देनी पड़ेगी अधर भाई आपको ये भी मानना पड़ेगा कि आपने वरस्टाचार किया है कारण कहा है कि आपने हर विभाग से पर्चिया काटी लगकी ड्रावले कूपन नकाले अब पर्चिया काटी सबसे पैसे लिए दुखानदारों से भी लि गया उससे भी लिए जो किसी और विभाग में गया उससे भी लिए पर्चिया काटी गई तो कितनी पर्चिया काटी कितना जो चिंतपुर्णी ट्रस्ट का जो पैसा इसमें लगाया गया और कितने की पर्चिया काटी कितना आपका एक्सपेंडिचर हुआ कितना आपके पा आपना हमने इतने पैसे आय थे लोगों का पैसा नहीं है नहीं तो इसलिए मैं अपना इस विष्षे के लिए अपना मानिये पूरे बिदाइक साहब के साथ खड़ा भी हूँ अधरबाई अपना कांग्रिस के कोई भी अधिकारी पदादिकारी बोलें कि बताएं लोगों को कि हमने आपका पैसा इतना पैसा आया था क्योंकि चिंटपुनी ट्रस्ट के अंदर जो पैसा है वो भी किसी प पूछना चाहूँगा देखिए आरोप लगाना बोलते हैं बहुत ही आसान काम है लेकिन अगर आपको जो है मौका दिया जाए और अगर आपको भाजपा की तरफ से अगली बार अगले विधानसभा इलेक्शन में मौका मिले तो कौन से ऐसे पांच काम है या छे काम है जो आप सबसे पहले आप प्रात्मिक तरफ पर करेंगे और क्या आपको लगता है कि आप इस जो अभी के मौज़ोदा विधायक है सुदरशन सिंग बबलू उनसे हट कर काम करने वाले है ऐसा सबर्जी की जो हमारी तो जो पार्टी है जो बाजपा पार्टी है हमेशा ही देख लेकिन उसके साथ साथ में हमारे जो लोकल जैसे आपने देखा होगा कि जब भी हमारे मिले लगते हैं चिंदपुर्नी के मिले लगते हैं जब बाबा बढ़बाग सिंग का मिला भी लगता है अपने यहां अभी चिंदपुर्नी मौसर भी हुआ है मिला लग जाता है मिला दूमदाम से होता है, सारी त्यारियां भी दूमदाम से होती है लेकिन उसके बाद में, त्यारियां होने के बाद में जब सारा काम हो गया, मेलग पूरी तरह कंप्लीट हो गया सारे लोग अपने अपने चले गए, उसके बाद में जो स्थानी लोगों को जी उस जो बहां गंदगी जा उसके लिए जो बहुत तरह का पॉलिशन बहुत तरह का जैसे प्लास्टिक पड़ी रहती है कुछ पड़ी रहती है तो उसके लिए एक हर मेले के लिए क्योंकि ये तो लगने है हर साल लगने है ये हमारे तोहार है पवितर तोहार है इनको लग कि अपना जहां अब ग्रॉंड में सभाई नहीं हुई स्कूल का ग्रॉंड था अब एक चीज में और एड़ करना चाहता हूं मैं आपको कि जब हमारे चिंदपुर्नी महसव हुआ जो स्थान इन्होंने चिनित किया कि इस स्थान में चिंदपुर्नी महसव हुआ उसमें लोगों को बहुत ज़्यादा है जुवां को बहुत प्रशानी हुई जो हमारे जुवा है बहां आपने सुभा सुभा देखा होगा कम से कम कोई 300 के आसपास में बच्चे जो प्रेटिस करते हैं और एक मिना उनकी प्रेटिस वादित रही किसी की भरती थी किसी का कोई फिजिकली टेस्ट था किसी उसमें भरती में कहीं तो सारे किसी ने उनके बारे में सोचे नहीं सिर्फ अपने मनरंजन के बारे में सोचा और अपने मनरंजन को देखते हो उनका भी तो हम लोग यदि ऐसा होता तो ऐसा स्थान चिन्द किया जा हमारे जो इसके रिलेटेड हैं और दूसरी बात यह है कि मैं अपना एक बोलता हूं कि हमारे लोग हमारे जो इंडेस्ट्रिल सेक्टर है आज की डेट में आंप में है थोड़ा बहुत देखा होगा तो बाकी गगरेट में है तो मेरा यह प्राइटी रहेगी कि जो हमारे है इस तरह में दुसाड़ा है तो जब बचारा एक आदमी जो गंगरेट से कम से कम 30-35 किलोमेटर का डिसंस पड़ जाता है जो आदमी एक वहां से आएगा को जुवा ब्यक्ति हमारा नोकरी करने आएगा गंगरेट में तो उसका आने जाने का एक खर्च मेरे खेल कम से कम क क्या से ओस्कार बैठता है ठीक है तो हम हमारी यह प्रवा को रोजगार के लिए जहां-जहां चाहे चोटे ओदिये व्युक्त लगाएं जाएं जाएं पडही नहीं लगाएं आप datos चे व्यूंसें परशह समस्या भी है अभी के लोग ऐसे हैं कि लोगों को सिंचाई करने के लिए शोड़ दो पीने के पानी की समस्या है तो उसके उपर भी ध्यान दिया जाएगा कि और और जैसे हम लोग अभी आंप में आपने देखा होगा हार टाइम लाइट रहती है तो अभी आप उपर की उनको अंधेरे में जाना पड़ता तो नहीं जा पड़ते हैं तो हम लोग उसके उपर भी काम करने की सोचेंगे और तीसरा हम लोग यह है कि मेरे अपने दमाग में कि जैसे हमारे हमारे यहां जो कंटीन है आर्मी की कंटीन है आर्मी की कंटीन अपना यहां है दौलत पुर हैं मेरे प्रेयटिर हैं नोग्त जाता हैं कि और भूजी भाई बिछाते हैं जो उसको वह जाना पड़ेगा तो सवेरी तीन बज़े आके उसको चलना पड़ेगा कर सोग्त नौज दना वजा के लाइन रहेगी कि हम लोग पो जो आर्मी की कंटीन जो ECHS डिस्पेंसरी का इसमें हमारे चिंतपुनिक अपना एक हमारे क्योंकि इसमें दो तरह के विवाग आई एक ECHS एक CGHS जो पेरामिल्टरी फोर्से जाए उनके लिए CGHS है तो CGHS की हमने पहले भी अनुराव ठागर जी से नवीदन किया था और आप भी नवीदन करेंगे उनके पास उनने हमें अश्वाशन भी दिया है कि इस वारू केटर ने और में वो CGHS की डिस्पेंसरी जहां यहाँ पे अंब में भी सिविल हॉस्पिटल है साथ ही चंदपुर्णी में भी हॉस्पिटल है पर स्वास्त को लेकर जो है समय समय पर किसने किसने दौरा जो है आवाज उठाई जाती है स्वास्तेवाओं को लेकर आपका इस पर क्या कहना है साथ ही अल्टरसाउंड जो है का जो सुविदा है वो जनता के लिए उपलब्द करवाई गई थी पर लेकिन वो हार्डली कुछ ही समय चल पाई उसके बाद फिर से बंद हो गई इस पर आपका क्या कहना है और आपको क्या लगता सुविदाओं को लेकर क्या जो है यहां पर सुधार होने चाहिए तो सवासे सुविदाओं की तो दो भाजपाव की प्राइटी रही है और आपने देखा होगा कि मोदी जी के उस मतलब प्रयासों से अयूशमान कार्ड शुरू हुआ अयूशमान कार्ड शुरू हुआ और सब को सवासे सुविदा दी गई हिमगेर का शुरू हुआ हमारे हमकेर कारड तो मैक्सिम होस्पीटल वालों ने बंद कर दिया और रही आंब होस्पीटल की बात करते हैं तो हम आंब होस्पीटल में हाले मेरे खैल हमारे जो बरतवान में विदाय काई हैं उन्होंने इसका अल्टरसॉंड मशीन का जो आप ने जिकर किया है उसका करना कि है कि देखो यह बों अल्ट्रासॉंड मशीन लेक्ए और है लोगों के बहुत काफी लंबे से सब्लक्राइड की माइशनर मशीन हने चाहिए लेकिन चली कितने दिन पंदफ़ा दिन से बीचलों कि शॉरे अब क्या है जैसे और अब को सी दवाई है क् happ मैksmum लोगों बिचारे बाहर से दुवाई ले रहे हैं आपने भी देखा हुआ तो स्वास से सुवदा की जरूरता है और आपने तो खुद भी देखा हुआ जब हमारे बिदाएक साथ बिमार होगे थे उनको भी उश्यार पर जाके लेनी पड़ी थी दुवाई ज़िए स्वास से सुवदा यहां अच्छे होते तो हश्यार पर जलंदर जाने की जरूरत नहीं पड़ती है इसके साथ ही आपने बहुत ही बेवाकिस सवालों का जवाब दिया लेकिन आपके बातों से कहीं ने कहीं लग रहा है कि आपके मन में भी जो है कहीं टिकेट का कहीं है कुछ विचा निया में जहली तो बहुत लंबे से पार्टी हमारे पूरवज्जो भारती जनता पार्टी में रहे उनने बहुत इसका पार्टी को था है बारती जनता पार्टी में जो टिक्ट देने का प्रावधान है आपको एक परिवार नीता करता ठीक है बारती जनता पार्टी में ट पर्जा कुर्जा उतारने की इंटेंशन है क्योंकि पार्टी ऐसे नेताओं को ऐसे लोगों को टेक्ट नहीं देती जिनों जो द्रातल पर काम नहीं करते तो इसलिए भारती जनता पार्टी में जहां जो बनता कारे करता ही नेता है यहां कारे करता ही टेक्ट आर्थी है और क पॉलूंगा कि मैं टेकटर थी हूं जह टेकट का चाहबानुँ यह तो पार्टी तया करेगी पार्टी देखे कि किस ने कितना काम किया किसको योगे सम्दी है कौन आगे किसका वीजन क्या है उस बेस पे पार्टी ट्रीट देती है जहाँ ट्रीट देना और ट्रीट लेना दोनों ही काफी मुश्कल कारे और इस पर पार्टी की जो कारेश है लिया पार्टी के क्योंकि पार्टी की इमेज ऐसी है कि इस पर उतरना आपको बहुत मतलब बहुत मेहनत करनी पड़ती है ग्राउंड में और आपने देख लिया होगा, अभी तो हम लोग अभी हमारा जो सदसेता अव्यान चुरूआ था, तो सदसेता अव्यान में मैं भी गया था, पहले विक्सित वारतों संकल पर जातर में था मैं, अभी सदसेता अव्यान में भी हम लोग तकरीमन सारी कंसिजिएंसी में घूमे तो मैं श्वर्ण जी आपको ये बनाने के लिए मतलब बताना चाहरा था सदसेता वयान के ओपर मैं इसलिए बोला कि हमारे जो भाजबा के लोग हैं जिनकी भाजबा के साथ में आइडियोजी जुड़ी है बो तो हमारे सदसे बनी रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ में उससे जाए तो कांग्रेस के लोग इस दसेता गरांड कर रहे हैं कारण क्या है कि लोग परशान होगे इन से इन्होंने जूटियां गरांटी दे के जूटे प्रलोवन दे के लोगों को गुमरा किया और सत्ता में आगे और अब बोले हैं अपना जो ऐसे देख़र हूं आपसे देखा होगा के जगा गड़े कैसे वर्य जा रहे विए छृट कर दिये जो पेवड रोड उसके घड़े वर रहे यह हमारे इंजिनियर से कोन साथ कोंसी टेकललोघिये पएवड रोड गो पेवड रोड से ही पैचिंग कि यह और इनकी सरकार है स सता का नशाइ भी रहए तो जो मर्जी में आता होई किया जाता उसमें सता का नशाइश्ब्व्क प्राइध का रहते हैं नुक्सान भी आधीयों का होता है वोत कुछ पन्ला सता गाड़ी लेते हैं तब आपका जूभी रिएक्श्छी बन्ला मेरे shame देख लिजिये, होस्पीटलों की परस्थितियां देख लिजिये, स्कूलों की परस्थितियां देख लिजिये तो बड़ी बुरी हालत है इसके साथ ही आपसे पूछना चाहेंगे, अगर भारत्य जंता पार्टी आप में विश्वास दिखा कर किसी और में विश्वास दिखाती है और उसको अगले विधानसभा के चुनावों की टिकेट देती है तो आपका क्या योगदान रहेगा क्या आप उनको समर्थन उसी साब से करेंगे जैसे अभी आप पार्टी के लिए काम कर रहे है बिलकुल मैं बोलता हूँ मैं पहला आदमी होना है कि आप तो मैं पहला आदमी हूँ मैं और पहला आदमी हूँ उस टैम में मेरा प्रेजिन्स होगी जिस मर्थी को तो यह टिकेट है हम लोग तो पार्टी के साथ हैं हम लोग मैं अपने ब्यक्ति बिशेश के लिए नहीं हूँ मैं तो पहले जब आम आदमी पार्टी में आये थे हम लोग तब भी हमने लोगों को बोला था कि भाई टिक्ट तो एक आदमी को मिलना है बकि उन्हों साथ मिलके चलना है और इसी जिसको टिक्ट मिलेगी वो दो दिन लगाएगा पार्टी के लिए अपने टिक्ट के लिए तो मैं उसके लिए चार दिन लगाऊंगा ये मेरे पका बाज़ा है आप से ही नहीं देखिए मैं ऐसा हूँ कि मैं तो एक तो फोजी आदमी हूँ हम लोगों को थोड़ा सा ज्यादे राइनिती एक तो मुझे तो यर्वा भी नहीं है और राइनिती हम लोग यहां कुछ अर्णिंग के लिए नहीं आए राइनिती करने के लिए हम लोग तो लोगों का स कंडिडेट बनाएगी पार्टी जिसको भी कंडिडेट बनाएगी मैं उसके साथ कड़ा हूं और तन मन धन से उसके साथ हूं कड़ा हूं अंत में इसमें चिंद्पुर्ण विधान सभा में कॉंग्रेस की विधायक है सोधशन सिंग बबलू है उनका कारेकाल जो है अब तक कारेकाल को आंकते हैं और दस में से आप अगर आपको नंबर देने पड़े ता आप दस में से कितने नंबर अभी के मौजुदा विधाय को देना चाहेंगे अभी तक के कारेकाल को लेकर देखिए मैं तो पार्टी का जहां से अभी बोटर हूं लोग देंगे इनको नंबर लोगों ने आदे तो कुछ तो देई दियें लोगों का आप अपना लोगों के बीच में जा रहे हैं तो हमारे जो जो देवतुले जनता है वो देगी इनको नंबर मैं तो अकेला सेंगल आ दिए ऑज़नी मैं अपनी तरफ से नंबर दूँगा तो मैं इनको तो यह बोलूँगा नंबर तो मेरी तरफ से कोई नहीं मिलेगा इनको जीरो नंबर मिलेगा मेरी तरफ से क्योंकि फेसबुक पे फोटो डालके फेसबुक पे शोचल मेडिया भी आप अपने आपको एक्सप्लोर करके नंबर नहीं मिलेंगे नंबर तो मिलेंगे काम करके बाकि देव तुले जनता है यह देगी नंबर में उनको आने वाले टाइम में और मेरी तरफ से तो जीरो है और दूसरा के है कि जैसे नंबरों की लेकिन जब बोट के रूप में नमबर मिलेंगे तब पते चलेगा इन्होंने कितना काम किया है तो इसलिए शोशल मीडिया भी अपने आपको एक्सपलोर करके लोगों को गुमरा करके जूठे वैदे करके और अपने आपको दिखा के कि मैं बहुत ठागा किया हूं नुकसान दिखा के अपना के तरीका के अथगंडे अपना के यदि आप सोचेंगे कि जनता आपको नमबर देगी तो नहीं देगी क्योंकि जनता बहुत समिधार है एक आदी बार गलती हो सकती है सबसे हुई यह गलती है हमसे भी गलती एक आदी बार गलती हो लेकिन पबलिक इतनी स जाता हू संदेश क्लिया, का आप का हो। उन्हें नहीं हो। का आप鐵 में क्या क्या है। आप से आपको कुछ नहीं ही हासल होने आपको काम करने पढ़ेंगे, दो साल में आपके काम देख लिए, लोगों ने अगले अभी दो साल और बचे हैं, अभी पता नहीं कितने दिन सरकार चलती है, ये भी पता नहीं है, लेकर मैं ये बोलना चाहता हूं कि ये फेक अकाउंट बनाके जा दूसरे मीडिया से आप, लोगों को धमका रहे हैं, ड्रा रहे हैं, उनको ब्लैक मेल करे हैं, तो वो प्रैक्टिस ज्यादा देन नहीं चलने पाली, और मैं तो पहले एक बार कि इसने कुछ लिखा था मेरे लिए बला बुरा तो मैंने उसको बोला कि आप लोगों के पास जो है और होता भी वैसी है जो आदमी जिसके पास जो समान होता है श्वरजी वोई बीचता है अब जिसके पास गाली होगी वो गाली लिखेगा जिसके पास कोई बुद्धी मानी वाली बात होगी बुद्धी मानी वाले अपना वीजन दिखाओ ना आप लोग हमारे से क्यों बहस कर रहे हो हम लोग तो बोलते हैं आप बहस करो आप अपना काम करके द intenENE करो रोट पे क्या काम कर सकते हैं को अच्छा काम करके दिखाओ रभी आप आप बहस के भी पता दिकारी हैं और बिधाएक साथी हैं आप चैनल के माधएक संदेश देना चाहता हूं कि आप ऐसा करो ना आप अपने कारे लेके आओ कारे किनुआओ और हम लोग जनता है हमारा हक है आप से काम पूछना ठीक है हमारा अधिकार है आप से काम पूछना क्योंकि जनता ने चुना है बिधाय के आए बिधाय के कुछ नहीं है बिधाय को टेस्ट सोड़ी पास करके आता है बिधाय को काम करने के लिए चुना जाता है लोग चुनते हैं बिधाय के अपने आप में कुछ नहीं है बिधाय को लोग चुनते हैं और कारे करता उसके लिए देवतुल्य है अब अब उनको डिराओगे धमकाओगे चाहिए कांग्रेस गयां जाहे भारति जिन्ता पार्टी गयां जिस भी विधायक ने जिस भी निता ने अपने कारेकर्था की इंसल्ट की अपने देव तुले कारेकरथा अपने से दूर किया उसका पतन तैही है मैं यह आपको बोल देता हूँ तो यह थे चिंतपुर्णी विधान सबसे इंजिनर राम पाउल जी जिन्होंने बड़े ही बेबाकी से हमारे तीकी सवालों का जवाब दिया सर आपका हमारे इस खास कारेकरम तीकी सवालों में आने का बहुत धन्यवाद धन्यवाद हमाचिल फस्ट का धन्यवाद आज आप बहुत एक सूअफसर के मौके पर आए हैं मैं आपके चैनल के माद्यम से भी आमानी संसरोंनाव ठाकवर जी को उनके जन्म दिन के उपलक्ष में बहुत बहुत बधाई देता हूँ और महा माई चैन्तपुर्णी को प्राफना करता हूँ भगवान को प्राफना करता हूँ कि उनको और ताक्तवर बनाएं और हमारे जो लोक सवा संसदिया की शेत्र का जोर्जोर से विकास कर सकें और हम लोग सीना तान के खड़े हो जाएं कि यह मंत्री हो जाब MP हो तो ऐसे हो दन्यवाद तो यह था हमारा आजका कारेकरम तीखा सवाल और तीके सवालों का जवाब बड़े बेबाकी से जो मैं बताया कि चिंद्पुनी विदान सवा से जो भाजपा के ऐसी मूर्चा के महामंत्री हैं उन्होंने जवाब दिये हैं इसके बने रहे हमारे हमाशिल फस्ट के साथ मैं रस्पर शर्मा राम परकाश के साथ अमसे धन् जवाब अबड़ाब लगा बाना जिये हमाद्पुनी ऊवाब पताया के चिंद्पुनी राम पर कर डिल्यापक ज़ाता हैं रहे हमारे हमारे हम विद्पूनी के सरावत हैं बड़े बाता हैं।